Desktop Environment Objectives.
इस लेसन में आप पढ़ेंगे कि आइकॉन्स क्या होते हैं और ये किस तरह इस्तेमाल होते हैं। किस तरह आइकॉन्स को डेस्कटॉप पर मूव कर सकते हैं। आप इस लेसन में ये भी सीखेंगे कि बेसिक डेस्कटॉप आइकॉन्स कौन से हैं। आप ये भी सीखेंगे कि डेस्कटॉप विंडो के कौन-कौन से हिस्से हैं, किसी भी विंडो को छोटा और बड़ा कैसे किया जा सकता है।
वर्किंग विद आइकॉन्स। आइए अब हम डेस्कटॉप पर बने हुए आइकॉन्स को तफसील से देखते हैं।
ये तो आप जानते ही हैं कि किसी भी आइकॉन पर क्लिक करने से वो आइकॉन सेलेक्ट हो जाता है।
लेकिन अगर हमने किसी आइकॉन को उसकी जगह से हिलाकर दूसरी जगह ले जाना हो तो हम क्या करें?
ऐसा करने के लिए माउस पॉइंटर को हम आइकॉन के ऊपर लेकर जाएंगे। देखिए, अब हमने माउस का लेफ्ट बटन दबाया है। अब इसे दबाए हुए हम आइकॉन को ड्रैग करते हुए डेस्कटॉप के दूसरे हिस्से पर ले जा रहे हैं। इस तरह हमने आइकॉन को एक जगह से दूसरी जगह मूव किया है।
अब हम कुछ डेस्कटॉप आइकॉन्स की पहचान कर लेते हैं। डेस्कटॉप पर आप computer का आइकॉन देख सकते हैं। इस आइकॉन में एक computer बना हुआ है। आमतौर पर ये आइकॉन सिर्फ computer के लिए इस्तेमाल होता है।
इसमें हम अपने computer में मौजूद हर डिवाइस का पता चला सकते हैं और उसको बासानी इस्तेमाल भी कर सकते हैं। असल में computer का आइकॉन पूरे computer को यूज़ करने के काम आता है।
रिसाइकल बिन। डेस्कटॉप पर ही हमारे सामने एक और आइकॉन है जिसके नीचे रिसाइकल बिन लिखा हुआ है।
ये तो आप जानते ही हैं कि बिन का मतलब टोकरी है और रिसाइकल का मतलब है किसी चीज़ को दोबारा इस्तेमाल के लायक बनाने, यानी अगर कोई चीज़ ज़ाया हो चुकी है तो उस चीज़ को दोबारा इस्तेमाल के लायक बनाना। इसीलिए रिसाइकल बिन वो जगह है जहाँ ऐसी फ़ाइल्स वगैरह रखी जाती हैं जिनको बाद में भी इस्तेमाल करना पड़ जाए, मगर जिनकी फ़िलहाल ज़रूरत ना हो। यानी ये रिसाइकल बिन हमारे लिए एक रद्दी की टोकरी की मानंद है। जब कोई फ़ाइल या फ़ोल्डर डिलीट करते हैं तो वो रिसाइकल बिन में जाती है और हम उसे रिकवर भी कर सकते हैं। अगर हम अपने computer से किसी फ़ाइल को निकालना या मिटाना चाहते हों, यानी डिलीट करना चाहते हों, और हमें ये मालूम ना हो कि उस फ़ाइल की हमें बाद में ज़रूरत होगी या नहीं, तो हम उस फ़ाइल को डिलीट करते हैं और computer ख़ुद ब खुद उस फ़ाइल को रिसाइकल बिन में डाल देता है, ताकि अगर बाद में हमें उस फ़ाइल की ज़रूरत पड़े तो हम रिसाइकल बिन से उस फ़ाइल को निकाल सकें। आप सोच रहे होंगे कि हम बार बार फ़ाइल का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं। फ़ाइल क्या होती है, ये हम आपको थोड़ी देर में बताते हैं।
हम अपने डेस्कटॉप पर किसी आइकॉन को सेलेक्ट करते हैं और कीबोर्ड से डिलीट का बटन दबाते हैं।
computer आपसे पूछता है कि क्या वाकई आप इस फाइल को डिलीट करना चाहते हैं। फाइल को डिलीट करने के लिए हम यस पर क्लिक करते हैं।
आप देख सकते हैं कि रिसाइकल बिन के आइकॉन में कुछ कागज़ बने हुए हैं।
अब हम रिसाइकल बिन पर डबल क्लिक करते हैं। जो विंडो हमारे सामने आई है उसके एड्रेस बार में रिसाइकल बिन लिखा हुआ है।
हमारे सामने वही फाइल पड़ी हुई है जो हमने अपने डेस्कटॉप से डिलीट की थी। इसका मतलब ये हुआ कि हमारी डिलीट की हुई फाइल हमारे computer से गायब नहीं हुई, बल्कि रिसाइकल बिन में आ गई है।
अब हम चाहते हैं कि इस डिलीट की हुई फाइल को अपने computer से निकाल दें।
इसके लिए हम मेन्यू बार में बने हुए बटन जिस पर एम्प्टी द रिसाइकल बिन लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करते हैं।
computer ने हमारे सामने एक मैसेज बॉक्स दे दिया है जिसमें वो पूछ रहा है कि क्या हम वाकई इस फाइल को डिलीट करना चाहते हैं।
येस पर क्लिक करने से फाइल हमारे computer से निकल जाएगी और नो पर क्लिक करने से हमारे सामने से ये मैसेज बॉक्स हट जाएगा। हम नो पर क्लिक करते हैं।
अब हम देखते हैं कि अगर हम इस फाइल को वापस वहीं ले जाना चाहते हैं जहां से हमने इसको डिलीट किया था, तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए।
अगर रिसाइकल बिन में एक से ज़्यादा फाइल्स मौजूद हैं और किसी ख़ास फाइल को उसकी जगह वापस लाना चाहते हैं तो मतलूबा फाइल पर क्लिक करके उसे सेलेक्ट करें।
आप देखेंगे कि मेन्यू बार में रीस्टोर दिस आइटम की ऑप्शन मौजूद है। इस पर क्लिक करने से फाइल वापस अपनी जगह पर चली जाएगी।
अगर आपने रिसाइकल बिन में मौजूद तमाम फाइल्स को रिस्टोर करना हो तो किसी भी आइटम को सिलेक्ट ना करें। तो आप देखें कि मेन्यू बार में रिस्टोर ऑल आइटम्स लिखा हुआ है।
इस पर क्लिक करने से रिसाइकल बिन में मौजूद तमाम फाइल्स अपनी पहली वाली पोजीशन पर ले जा सकते हैं, जहां से हम इन फाइल्स को दोबारा एक्सेस कर सकते हैं।
जब हम रिसाइकल बिन को बंद करके वापस अपने डेस्कटॉप पर आए हैं तो जो फाइल हमने डिलीट की थी वो हमारे सामने पड़ी है।
डायरेक्टरी ट्री।
अब हम फोल्डर्स के बारे में कुछ मज़ीद तफसीलात जानते हैं। इसके लिए हम रोज़मर्रा की एक मिसाल लेते हैं। रोज़मर्रा ज़िंदगी में हम तमाम काम कागज़ों पर करते हैं और फिर उन कागज़ात को महफूज रखने के लिए हम उनको फ़ाइल्स में डाल कर रखते हैं।
और फाइल्स को महफूज रखने के लिए हम किसी दराज या अलमारी में रखते हैं। बिल्कुल इसी तरह हम computer पर भी अपने किए हुए काम को फाइल्स की शक्ल में महफूज करते हैं और फिर फाइल्स को फोल्डर्स में डालकर रखते हैं। मिसाल के तौर पर अगर हमारे पास कुछ कागज़ात हों जिनमें हमारे अखराजात यानी एक्सपेंसेस के बारे में कुछ तफसीलात लिखी हों, तो हम उन कागज़ात को एक फ़ाइल में डालकर रखेंगे और इस फ़ाइल का नाम एक्सपेंसेस रखेंगे। इसी तरह अगर एक फ़ाइल हमारी आमदनी यानी इनकम के बारे में है तो हम उस फ़ाइल का नाम इनकम रखेंगे। ये भी हो सकता है कि जिस दराज या फ़ाइल में हमने ये रखा है उस दराज का नाम फाइनेंसेस रख दें, ताकि बहुत सारे दराज़ों में से हमको मालूम हो कि किस दराज में एक्सपेंसेस और इनकम की फ़ाइल्स मौजूद हैं। इसी तरह अगर हमने किसी दराज या अलमारी से कोई फ़ाइल निकालनी हो तो पहले हम अलमारी खोलते हैं, फिर दराज खोलते हैं, फिर बहुत सारी फ़ाइल्स में से अपने काम की फ़ाइल निकालते हैं। यानी अगर हम फाइनेंस के फ़ोल्डर में से एक्सपेंसेस की फ़ाइल निकालना चाहते हों तो पहले हम फाइनेंसेस की दराज खोलेंगे, फिर एक्सपेंसेस की फ़ाइल निकालेंगे। इसी तरह computer में भी पहले हम फ़ोल्डर्स खोलते हैं, फिर उसके अंदर मौजूद काफ़ी फ़ाइल्स में से अपनी काम की फ़ाइल निकालते हैं। इसी तरह जब हम बहुत सारे फ़ोल्डर्स के ज़रिए किसी फ़ाइल तक पहुंचते हैं तो हम एक पूरा पाथ इस्तेमाल करते हैं, यानी हम एक रास्ते के ज़रिए उस फ़ाइल तक पहुंचते हैं। Computer की ज़ुबान में भी इस इस्तेमाल किए गए रास्ते को पाथ कहा जाता है। अब हम देखते हैं कि किसी फ़ोल्डर के अंदर अगर मज़ीद फ़ोल्डर्स हों और उन मज़ीद फ़ोल्डर्स के अंदर कुछ और फ़ोल्डर्स हों तो हम किस तरह उन तमाम फ़ोल्डर्स को एक ही जगह पर देख सकते हैं। हम आपको विंडोज़ एक्सप्लोरर के बारे में भी बताते हैं। विंडो एक्सप्लोरर को फ़ाइल एक्सप्लोरर भी कहा जाता है। ये माइक्रोसॉफ्ट विंडो के अंदर पहले से ही दी गई यूटिलिटी है, जहां हम अपने computer में मौजूद किसी भी फ़ाइल या डायरेक्टरी पर मुख्तलिफ़ काम कर सकते हैं।
इसके लिए हम दोबारा computer के आइकॉन पर क्लिक करते हैं। हमारे सामने computer की विंडो ओपन हो गई है।
इसमें आप देख सकते हैं कि विंडो के बाएं तरफ एक पैन है जिसमें इस computer की अहम डायरेक्टरीज और फोल्डर्स को दिखाया गया है।
इन डायरेक्टरीज या फोल्डर्स में से अगर किसी पर क्लिक करें तो इस विंडो के दाएं तरफ बने हुए इस बॉक्स में इस डायरेक्टरी के आइटम्स आ जाते हैं।
जैसा कि आप इस वक्त देख रहे हैं कि बाएं तरफ से computer सिलेक्ट किया हुआ है, तो इसके नीचे और दाएं तरफ computer के अंदर लगी हुई हार्ड डिस्क नज़र आ रही है।
अब हम बाएं तरफ से न्यू वॉल्यूम डी पर क्लिक करते हैं तो हम इस हार्ड डिस्क के अंदर मौजूद तमाम फाइल्स और फोल्डर्स को दाएं तरफ देख सकते हैं।
दाएं तरफ से किसी भी फोल्डर को सिलेक्ट करके हम मेन्यू बार पर मौजूद मुख्तलिफ ऑप्शंस को इस्तेमाल कर सकते हैं, मसलन रीनेम, ओपन, कॉपी, डिलीट वगैरह।
फोल्डर आइकॉन। आप ज़रूर सोच रहे होंगे कि हम फोल्डर के आइकॉन को कैसे पहचानते हैं। आइए हम आपको बताते हैं।
हम अपने डेस्कटॉप पर राइट क्लिक करते हैं, हमारे सामने एक लिस्ट आ गई है।
अब हम अपना माउस पॉइंटर न्यू के आइटम पर लेकर जाते हैं।
न्यू पर माउस ले जाते ही हमारे सामने एक और लिस्ट आ गई है। यहाँ से हम कुछ चीज़ों के आइकॉन्स बने हुए देख सकते हैं।
सबसे ऊपर फोल्डर लिखा हुआ है और इसके साथ ही इसका आइकॉन भी बना हुआ है। ये आइकॉन सिर्फ फोल्डर्स के लिए मखसूस है।
इसी तरह हम बाकी फाइल्स या सॉफ्टवेयर्स के आइकॉन्स भी बने हुए देख सकते हैं। फोल्डर के आइटम पर क्लिक करने से हमारे डेस्कटॉप पर एक नया फोल्डर आ गया है।
ये आइकॉन सिर्फ फोल्डर्स के लिए मखसूस है। अगर आप किसी जगह इस आइकॉन को देखें तो समझ लें कि ये फोल्डर है। Create a desktop shortcut icon.
अब हम देखते हैं कि हम अपने डेस्कटॉप पर मौजूद किसी फ़ाइल या फ़ोल्डर का शॉर्टकट कैसे बनाते हैं। अगर आपने कहीं जाना हो और मंजिल तक पहुंचने के दो या ज़ायद रास्ते हों और उनमें से एक रास्ता बाकी रास्तों से छोटा हो यानी शॉर्टकट हो, तो आप मंजिल तक पहुंचने के लिए यकीनन शॉर्टकट अपनाएंगे। इसी तरह computer में भी अगर आप किसी फ़ाइल को जल्द एक्सेस करना चाहते हो तो आप शॉर्टकट का इस्तेमाल करते हैं।
सबसे पहले हम computer की विंडो खोलते हैं। इसके बाद हम लोकल डिस्क सी पर डबल क्लिक करते हैं। अब हम प्रोग्राम फाइल्स पर राइट क्लिक करते हैं।
ये तो आप जानते ही हैं कि किसी भी आइकॉन पर राइट क्लिक करने से हमारे सामने एक और लिस्ट आ जाती है। अब हम इस लिस्ट में मौजूद सेंड टू पर अपना माउस लेकर जाते हैं।
आप देख सकते हैं कि आपके सामने एक और लिस्ट आ गई है। इस नई लिस्ट में मौजूद हम दूसरे आइटम पर क्लिक करते हैं जहां डेस्कटॉप क्रिएट शॉर्टकट लिखा है।
अब हम इस विंडो को बंद कर देते हैं। हमारे सामने डेस्कटॉप पर एक और फोल्डर बना हुआ आ गया है, जिस पर क्लिक करते हैं तो इसका नाम प्रोग्राम्स फाइल शॉर्टकट लिखा हुआ है। ये दरअसल लोकल डिस्क सी के अंदर मौजूद प्रोग्राम फाइल के फोल्डर का शॉर्टकट है।
इसी तरह हम किसी भी फाइल या फोल्डर का शॉर्टकट बना सकते हैं, चाहे वो फाइल या फोल्डर हमारे डेस्कटॉप पर हो या हमारे computer में किसी भी जगह पर मौजूद हो।
Resize and scale a desktop window. हम डेस्कटॉप विंडो की बेसिक प्रॉपर्टीज़ पहले ही देख चुके हैं। आइए अब हम डेस्कटॉप विंडो को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक बड़ा या छोटा करना सीखते हैं।
हम दोबारा computer की विंडो खोलते हैं। computer की विंडो खोलने के बाद हम अपने माउस को विंडो के किसी कोने पर लेकर जाते हैं।
आप देख रहे हैं कि हमारे माउस का पॉइंटर तब्दील हो गया है और इस नए पॉइंटर में दाएं और बाएं तरफ एरो का निशान बना है।
अब हम माउस को इसी शक्ल में क्लिक करते हैं, मगर माउस का बटन नहीं छोड़ते। अब हम जहां जहां माउस को लेकर जाएंगे, विंडो का साइज भी इसी लिहाज से कम या ज़्यादा होता जाएगा।
ये काम आप विंडो के चारों किनारों पर कर सकते हैं। हर किनारे पर माउस की शक्ल तब्दील हो जाती है।
वर्किंग विद विंडोज़। अब हम डेस्कटॉप विंडो में उन चीज़ों पर नज़र डालते हैं जिनके बारे में हमने पहले नहीं पढ़ा।
अब हम दोबारा computer की विंडो खोलते हैं। टाइटल बार के बारे में तो आप पढ़ ही चुके हैं। टाइटल बार के बिल्कुल नीचे मेन्यू बार है।
मेन्यू बार में आप फाइल, एडिट, व्यू और इस तरह के कई बटन्स देख सकते हैं। किसी भी मेन्यू आइटम पर माउस ले जाने से वो आइटम सिलेक्ट हो जाता है। इस पर क्लिक करने से एक ड्रॉप डाउन मेन्यू हमारे सामने आ गया है।
इसी तरह हम देख सकते हैं कि माउस को एडिट पर लेकर जाने से एडिट के नीचे एक मेन्यू आ गया है।
मेन्यू बार के नीचे टूल बार है। इस बार में मज़ीद कुछ बटन्स बने हुए हैं। ये बटन नीचे वाले बॉक्स में मौजूद आइटम्स के मुतालिक होते हैं।
इस डब्बे के मुख्तलिफ आइटम्स के लिए मुख्तलिफ मेन्यूज़ बनते हैं। जैसा कि अभी आप देख रहे हैं कि बाईं तरफ नेविगेशन पैन से हमने computer को सिलेक्ट किया हुआ है, तो मेन्यू बार में हमें सिस्टम प्रॉपर्टीज़, ऑर्गेनाइज वगैरह के बटन्स नज़र आ रहे हैं।
लेकिन अगर हम नेविगेशन पैन से डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करते हैं तो ये देखिए मेन्यू बार के बटन मुख्तलिफ हो गए हैं।
और अगर हम यहाँ से किसी फोल्डर पर क्लिक करते हैं तो मेन्यू बार में कुछ मज़ीद बटन्स ऐड हो गए हैं।
ये इसलिए होता है कि जो भी आइटम्स हम सिलेक्ट करते हैं, इस आइटम से मुतालिक जो फंक्शंस परफॉर्म होते हों तो मेन्यू बार में वो बटन्स ज़ाहिर हो जाते हैं।
मिसाल के तौर पर हम किसी भी फोल्डर पर क्लिक करते हैं तो देखिए इस फोल्डर को हम ओपन कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं या फिर इस जगह एक नया फोल्डर बना सकते हैं।
इसी विंडो के सबसे नीचे आप एक और बार देख सकते हैं।
इस बार में आप एक कोने में computer का नाम लिखा हुआ देख सकते हैं और साथ में एक computer की तस्वीर भी बनी हुई है। इस बार को स्टेटस बार कहते हैं।
अब हम नेविगेशन पैन से डॉक्यूमेंट्स पर क्लिक करते हैं और प्रीव्यू पैन में बनी हुई फ़ाइल जिस पर माई टेक्स्ट लिखा हुआ है उस पर क्लिक करते हैं।
आप देख सकते हैं कि स्टेटस बार में एकदम कुछ लिखा हुआ आ गया है। इसका मतलब ये हुआ कि स्टेटस बार हमें इस फाइल के बारे में कुछ मालूमात दे रहा है। एप्लीकेशंस विंडो।
अभी तक हमने विंडोज़ के बारे में जनरल बातें सीखी हैं, यानी हमने उन फंक्शनैलिटीज़ के बारे में सीखा है जो हर विंडो में होती हैं। हम ये भी जानते हैं कि कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर्स हैं जिनको हम सिस्टम सॉफ्टवेयर कहते हैं, मसलन ऑपरेटिंग सिस्टम, और कुछ सॉफ्टवेयर्स ऐसे हैं जिनको एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहा जाता है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के ज़रिए हम ऐसे काम कर सकते हैं जो हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में अप्लाई होते हैं। ये सॉफ्टवेयर्स देखने में बिल्कुल आम विंडोज़ की तरह होते हैं, मगर उन सॉफ्टवेयर्स में कुछ इजाफी खूबियाँ भी होती हैं। आइए अब कुछ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स के बारे में देखते हैं।
सबसे पहले माइक्रोसॉफ्ट वर्ड खोलते हैं, जो कि एप्लीकेशन विंडो की बेहतरीन मिसाल है।
इसके लिए हम स्टार्ट के बटन पर क्लिक कर रहे हैं। सामने आने वाली लिस्ट में हम अपने माउस को ऑल प्रोग्राम्स पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने एक और लिस्ट आ गई है।
इस लिस्ट में से हम माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पर क्लिक करते हैं। इस नई लिस्ट में से अब हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2010 पर क्लिक कर रहे हैं।
आप देख सकते हैं कि जो विंडो आपके सामने आई है, इसके टाइटल बार में माइक्रोसॉफ्ट वर्ड लिखा हुआ है, यानी ये माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की एप्लीकेशन है।
आपने देखा होगा कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड भी किसी विंडो से कुछ ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं है। जैसा कि आप देख चुके हैं, इसमें भी एक टाइटल बार है, जैसे हर डेस्कटॉप विंडो में होती है।
इस एप्लीकेशन विंडो में टाइटल बार के नीचे रिबन टैब्स हैं, जिसमें फाइल, इंसर्ट, होम वगैरह लिखा हुआ है।
हर रिबन टैब के नीचे बहुत सारे फॉर्मेटिंग मेन्यूज़ हैं। ये हमने किसी भी विंडो में नहीं देखा था।
आप सोच रहे होंगे कि फॉर्मेटिंग मेन्यूज़ को हम किस लिए इस्तेमाल करते हैं। आपको हम फॉर्मेटिंग मेन्यूज़ अगले मॉड्यूल में इस्तेमाल करना सिखाएंगे, जब आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के बारे में तफसील से पढ़ेंगे।
किसी भी डेस्कटॉप विंडो की तरह एप्लीकेशन विंडो में भी स्टेटस बार होती है।
आपको याद होगा कि हमने स्टेटस बार को विंडो के सबसे नीचे देखा था और ये भी याद होगा कि ये किस लिए इस्तेमाल होती है।
एप्लीकेशन विंडो में भी स्टेटस बार सबसे नीचे दी गई है, जैसा कि आप देख रहे हैं।
Minimize and maximize applications window. जिस तरह हमने विंडो को मिनिमाइज और मैक्सिमाइज किया था, उसी तरह हम एप्लीकेशन विंडो को भी मिनिमाइज या मैक्सिमाइज कर सकते हैं।
आप अपनी स्क्रीन पर डैश का बटन बना हुआ देख सकते हैं। इस बटन पर क्लिक करते ही हमारे सामने मौजूद विंडो एक आइकॉन की शक्ल इख्तियार कर चुकी है और हमें टास्क बार में नज़र आ रही है।
जिस तरह हमने विंडो को रीस्टोर किया था, बिल्कुल उसी तरह हम इस विंडो को भी रीस्टोर करते हैं।
हम अपने माउस से इस विंडो के आइकॉन पर क्लिक करते हैं तो ये विंडो टास्क बार से निकलकर दोबारा हमारे सामने आ गई है।
जैसे हमने विंडो को बड़ा किया था और वो विंडो हमारी पूरी स्क्रीन पर आ गई थी, उसी तरह हम एप्लीकेशंस विंडो को भी मैक्सिमाइज कर सकते हैं।
हम टाइटल बार में बने हुए बॉक्स के बटन पर क्लिक करते हैं और देखते हैं कि ये विंडो भी हमारी पूरी स्क्रीन पर आ गई है।
एक्टिव एंड इनएक्टिव विंडो। अब हम एक बहुत ही अहम और दिलचस्प चीज़ सीखते हैं। हम ये देखते हैं कि अगर हमारे पास एक से ज़्यादा विंडोज़ खुली हों और हमने एक विंडो से दूसरी विंडो में जाना हो तो हमें क्या करना चाहिए।
दूसरी विंडो खोलने के लिए हम सबसे पहले माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की विंडो को मिनिमाइज करते हैं और फिर डेस्कटॉप पर से कंप्यूटर के आइकॉन पर डबल क्लिक करते हैं। आप देख सकते हैं कि टास्क बार में दो आइकॉन्स बन चुके हैं।
अब हम टास्क बार में मौजूद माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की एप्लीकेशन विंडो के आइकॉन पर क्लिक करते हैं।
आपने देखा, आपके सामने कंप्यूटर वाली विंडो नीचे टास्क बार में आइकॉन की शक्ल में नजर आ रही है, जबकि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड वाली विंडो आपके सामने स्क्रीन पर मौजूद है।
जो विंडो हमारे सामने खुली हुई हो, इस विंडो को हम एक्टिव विंडो कहते हैं और जो विंडो बज़ाहिर खुली दिखाई न दे मगर हमें टास्क बार में नज़र आ रही हो, उस विंडो को हम इनएक्टिव विंडो कहते हैं। क्लोजिंग एप्लीकेशंस विंडो। इस लेसन की आखिरी चीज़ जो आप सीखेंगे वो ये है कि एप्लीकेशंस विंडो को बंद किस तरह किया जाता है।
एक तरीका तो आप जानते ही हैं, यानी टाइटल बार में बना हुआ क्रॉस का बटन दबाकर।
एप्लीकेशन विंडो को बंद करने का एक तरीका और भी है। इसके लिए हम फाइल मेन्यू पर क्लिक करते हैं। इस लिस्ट की सबसे आखिरी ऑप्शन जिस पर एग्जिट लिखा हुआ है उस पर क्लिक करते हैं।
इस पर क्लिक करते ही ये विंडो बंद हो गई है और इस विंडो का आइकॉन भी टास्क बार में नजर नहीं आ रहा।
समरी।
इस लेसन में हमने पढ़ा कि आइकॉन्स किसे कहते हैं और आइकॉन्स के क्या फ़वाइद हैं। किस तरह हम आइकॉन्स को सिलेक्ट कर सकते हैं और किस तरह उनको अपने डेस्कटॉप पर मूव कर सकते हैं। इस लेसन में आपने काफ़ी आइकॉन्स की पहचान भी कर ली है। आपने ये भी सीख लिया कि किस तरह किसी भी आइकॉन का शॉर्टकट बनाया जाता है। इस लेसन के बाद आपको डेस्कटॉप विंडो और एप्लीकेशन विंडो के मुख्तलिफ़ हिस्सों की पहचान भी हो गई है। आप ये भी जान चुके हैं कि किस तरह एक विंडो को छोटा या बड़ा किया जाता है, किस तरह विंडो के साइज़ को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कम या ज़्यादा किया जा सकता है। आपने एप्लीकेशन विंडो को बंद करने के मुख्तलिफ़ तरीके भी सीख लिए हैं।